दोस्तों बीपीएससी के तहत हेडमास्टर की बहुत सारी वैकेंसी आई है, लगभग 6421 पद के लिए वैकेंसी आई है। वैसे तो हमारा यह चीज़ आपको पिछले वीडियो में आपको मालूम कर ही दिया होगा कि कंप्लीट डिटेल्स क्या क्या लगता है, लेकिन इस वीडियो में जो आपको बताने वाले हैं कहाँ कितना कितना सीट रहने वाला है, किस किस कमिश्नरी को कितना सीट मिला, कहाँ कितना सीट खाली है, ताकि वहाँ के लिए अप्लाई करेंगे, कहाँ के लिए आपको अप्लाई करना है, इसके बारे में आपको जानकारी इस वीडियो से हम आपको देने वाले हैं। देखिए, आवश्यक सूचना में क्या लिखा है उन्होंने, शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापक के कुल 6421 पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य भारतीय नागरिक तथा बिहार राज्य के निवासी उम्मीदवार को विहित प्रपत्र में ऑनलाइन भरने आमंत्रित किए जाते हैं। यह दोस्तों, ये बिहार के लिए स्पेशली है, ये बिहार राज्य के ही लोग इसके एप्लीकेशन को भर सकते हैं। और सीट कितना है, 6421 सीट है, पद है। और वह कौन सा पद है, तो माध्यमिक विद्यालय में प्रधानाध्यापक का इसमें पद है, वैकेंसी है, हेडमास्टर का वैकेंसी है। ऑनलाइन आवेदन आपका 5 मार्च से लेकर के 28 मार्च के बीच होना है, इसी बीच आपको एप्लीकेशन करना है। विस्तृत जानकारी के लिए क्या कहा उन्होंने कि W W W dot B P S C dot B I S dot N I C dot in पर इसके चीज़ों को आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। हालांकि यदि आप हमारा पिछला वीडियो देखे हैं तो आपको बिल्कुल सब कुछ पता क्लियर हो गया होगा कौन इसको भरेगा, कितने पढ़े लिखे लोग भरेंगे, बी एड होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, क्या टी ई टी पास होना ज़रूरी है, क्या आपको एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है, कितने पढ़े लिखे लोग आपको भरना है इसके फॉर्म को, आपको शायद मालूम हो गया और नहीं मालूम और अभी बैक होके जाइए, आप उस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि आपको आपका एलिजिबिलिटी पता चल जाएगा कि हम भर सकते हैं या फिर नहीं भर सकते हैं। चलिए आपको हम बता दें कि किस किस प्रमंडल में किस किस कमिश्नरी में कितना कितना सीट है, उसके बारे में एक ब्यौरा आपको हम दे देते हैं। चलिए शुरू कर लेते हैं, चलिए आगे बढ़ लेते हैं। देखिए आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा अभी प्रमंडलवार स्वच्छ रोस्टर की विवरणी। जी हाँ दोस्तों, जहाँ करके आपको कैसे चेक करना, कैसे देखना है आपको, तो ये तो आपका कंप्लीट कैटेगरी है और ये आपका प्रमंडल का नाम है जहाँ जहाँ की कंप्लीट सीटें हैं और उसके सामने जैसे कि जनरल है, जनरल के सामने कितना कितना सीट है ये आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है। हम आपको हेल्प करके आपको सुनाते हैं, बताते भी और दिखाते भी। चलिए, जैसे कि आपको सबसे ऊपर में आता है एक नंबर में अनारक्षित यानी कि अनरिजर्व यानी कि यू आर जनरल, जो भी आप समझिए। तो जनरल के लिए पूर्णिया में एक सौ छियासी पद है, पटना में दो सौ छत्तीस पद है, सारण में एक सौ छियासठ पद है, एक सौ छियालीस आपको मुंगेर में, तीन सौ पैंसठ आपको तिरहुत में, भागलपुर में मात्र अस्सी है, कोसी में आपको एक सौ दो है, एक सौ पैंसठ मगध में, दरभंगा में दो सौ बाईस, कुल मिलाकर के सोलह सौ आपको अड़सठ रखा गया है। हालांकि इसमें जो फीमेल पर्सन है उसके लिए थर्टी फाइव परसेंट जो सीट आरक्षित है, जैसे कि जैसे कि यहाँ पर अलग से दिखा हुआ देखिए यहाँ पर अनारक्षित महिला के लिए, यानी कि यदि जनरल की बात करें तो जनरल की महिला के लिए नंबर टू में लिखा हुआ, ऊपर वाला जो आपको नंबर वन में दिख रहा होगा अनारक्षित, उसमें सिर्फ और सिर्फ पुरुष के लिए है, उसमें महिला का नहीं है। आपको महिला के लिए नंबर टू यहाँ पर देखिए अलग से लिखा गया है, पूर्णिया में एक सौ एक, वन ट्वेंटी सेवन आपको पटना में, नब्बे आपको सारण में, इसी तरीका से आपको नौ सौ तीन कुल पद आपको मिल जाते हैं, जो कि स्पेशली जो कि यू आर के फीमेल के लिए आते हैं। यदि वही ई डब्ल्यू एस के मेल की बात करें तीन नंबर में, तो उसके लिए चार सौ पचास रखा गया है। किसमें कितना सीट है किस जिला में, आपको इस हिसाब से आप यहाँ से देख पाते हैं। उसी हिसाब से ई डब्ल्यू एस के जो फीमेल पर्सन के लिए है तो वहाँ पर वन एटी नाइन, एक सौ नवासी सीट रहने वाला है। ये लाइन आप देख लीजिए किस किस जो प्रमंडल में कितना सीट है, उसके हिसाब से आपको देखिए आपको सभी कैटेगरीज के जो भी सीट है वो आपको दिख जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर बात कर लेते हैं अत्यंत पिछड़ा वर्ग, यानी कि जो ई जो ई बी सी है, यानी कि बी सी वन जिसको बोलते हैं हम लोग, बी सी वन में आपको जो मेल पर्सन के लिए है वह सात सौ इकतीस है, जो कि इस तरीका से सभी में रहने वाला है। सॉरी, ये वाला लाइन आपको है, देखिए जो ई बी सी के जो कि मेल के लिए ये लाइन है आपको सात सौ इकतीस, और उसके लिए फीमेल की लाइन ये है जहाँ की चार सौ छब्बीस फीमेल है। उसके बाद यहाँ पर पिछड़ा वर्ग यानी कि बी सी टू की बात करें तो बी सी टू के लिए ये पद है पाँच सौ तेरह पद रहने वाला है मेल के लिए, और बी सी टू के फीमेल के लिए देखिए दो सौ छप्पन पद रहने वाला है। सभी जो कि प्रमंडल में जो भी प्रमंडल है, पूर्णिया, पटना, सारण, सबके सामने सबका लिखा हुआ है कितना नंबर, आप उसके इसके आप स्क्रीन शॉट से भी ले सकते हैं या फिर इसको पॉज करके भी आप इस चीज़ों को नोट कर सकते हैं, समझ सकते हैं, बुझ सकते हैं। हर एक कैटेगरीज के इसके बारे में इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, चाहे वो आप बी सी वन सबको अलग से दिया गया है कि यदि आप जनरल है तो जनरल को मेल का अलग है, फीमेल का अलग है, ई डब्ल्यू एस है तो ई डब्ल्यू एस का मेल अलग है, फीमेल अलग है, सभी कैटेगरी के मेल और फीमेल को अलग अलग दर्शाया गया है। और लास्ट वन यदि आप देखेंगे, लास्टली यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, कुल सात सौ पंद्रह आपको मिल जा रहे हैं, जो कि आपको पूर्णिया प्रमंडल में यदि हम टोटली की बात आप यदि यहाँ किया जाए करें हम लोग, तो टोटली यदि हम लोग बात करें तो सबसे पहल में यदि यहाँ पर पूर्णिया का है और पूर्णिया में आपको कितना मिल जा रहा है तो सात सौ पंद्रह आपको पूर्णिया प्रमंडल में है, पटना में नौ सौ छः है, सात छः सौ इकतालीस आपको सारण में है, मुंगेर में पाँच सौ तिरसठ है, तिरहुत में एक हज़ार चार सौ दो, बहुत ज़्यादा सीट मैक्सिमम तो तिरहुत में ही है, भागलपुर में तेरह सौ दस है, तीन सौ चौरानवे कोसी में है, छः सौ छत्तीस आपको मिल जा रहे हैं मगध में, दरभंगा में आठ सौ चौवन, कुल मिलाकर के आप यहाँ पर जितना भी सीट है इक्कीस सौ चौंसठ सीट आपको वहाँ पर मिल जा रहा है।
उसके अलावा जो यहाँ पर और देखिए कुल मिलाकर के सॉरी चौंसठ सौ इक्कीस सीट है, छः हज़ार चार सौ इक्कीस सीट है, पहले भी आपको पता है, शुरू भी ये मैंने बताया है। उसके अलावा जो दिव्यांग के लिए देखिए अनुमान्य पद है, दिव्यांग दिव्यांग के लिए जो है पद दिया गया है वह देखिए यहाँ पर वीआई के लिए यानी कि विजुअली इम्पेयर्ड जो है, जो कि आँख से आ, अंधे हैं, आँख से कम दिखता है या फिर अंधा है, उसके लिए क्या है यहाँ पे पूर्णिया में आठ है, पटना में नौ, सारण में सात, इसी तरीका से सड़सठ दिया गया है यहाँ पर। उसी हिसाब से और जो भी विकलांगता का टाइप है सबका अलग अलग इसमें दिया गया है, किसमें किसमें कितना है। तो विकलांग की यदि बात करें तो विकलांग के लिए पूर्णिया में उनतीस सीट है, छत्तीस सीट पटना में है और 26 सीट सारण में है, मुंगेर में तेईस है, तिरहुत में छप्पन है, भागलपुर में बारह है, कोसी में सोलह है, मगध में पच्चीस है, दरभंगा में चौंतीस है। कुल मिलाकर टू फिफ्टी सेवन, दो सौ सत्तावन सीट है जो कि दिव्यांग के लिए है, यानी कि डीक्यू के लिए, यानी कि विकलांग के लिए है। उसी हिसाब से यदि और भी बात करें नीचे में देखिए सबसे जो महत्वपूर्ण सीट उनके लिए है जिनके ही घर में फ्रीडम फाइटर अभी भी जिंदा है। यदि आप स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी के यदि नाती पोते हैं या फिर पोती नाती है तो उसके लिए भी यहाँ पर दो परसेंट आरक्षण है, यानी कि उसका जो भी कंप्लीट सीट है, जैसे कि आपको कुल 6421 सीट है उसका दो परसेंट यानी कि 128 सीट उसके लिए आरक्षित है। उस आरक्षण में आपको देखिए पूर्णिया में चौदह सीट है, पटना में अट्ठारह है, सारण में तेरह है, मुंगेर में ग्यारह, तिरहुत में अट्ठाईस, भागलपुर में छः, कोसी में आठ, मगध में तेरह, दरभंगा में सत्रह, कुल मिला के वन ट्वेंटी एट सीट आपको ये जो फ्रीडम फाइटर के जो घर के बच्चे हैं, नाती पोते वगैरह है, उसके लिए आरक्षित है। वो दो परसेंट उसको, यानी कि जो भी सीट है छः हज़ार चार सौ इक्कीस है उसका दो परसेंट सीट मिला है जो कि फ्रीडम फाइटर के घर के बच्चे हैं। उसके अलावा थर्टी फाइव परसेंट जो सीट है वो है आ, महिलाओं के लिए इसमें आरक्षित किया गया है। आप इस चीज़ों को एक बार स्पष्ट रूप से खुद से ही आप देख पाएंगे। देखिए प्रमंडलवार जो रोस्टर दिया गया है, विवरणी दिया हुआ गया है बोर्ड के द्वारा कि भैया कहाँ पे कितना सीट है, इस चीज़ों को आप स्क्रीनशॉट या किसी और के माध्यम से आप देख सकते हैं। एक बार आपको हम फिर से बता दें कुल जो सीट है आपको पूर्णिया प्रमंडल में वो कितना है। देखिए सभी कैटेगरी को यदि मिलाने की बात कर ले हम लोग, सभी कैटेगरी मिला करके पूर्णिया में सात सौ पंद्रह सीट दिया गया है, पटना में आपको नौ सौ छः है, सारण में छः सौ इकतालीस है, मुंगेर में पाँच सौ तिरसठ है और तिरहुत में सबसे ज़्यादा है चौदह सौ दो सीट है, तीन सौ दस आपको भागलपुर में दिख रहा है, तीन सौ चौरानवे आपको कोसी में है, छः सौ छत्तीस आपका मगध में, आठ सौ चौवन आपका दरभंगा में। हालांकि ये जो है कमिश्नरी है, किस कमिश्नरी के अंतर्गत कौन-कौन से ज़िले आते हैं, यदि आप उस ज़िले के लोग हैं तो फिर अपने हिसाब से इन चीज़ों को आप देख लीजिए। जैसे कि पूर्णिया कमिश्नरी है, पूर्णिया में जैसे कि अररिया, पूर्णिया, कटिहार ये सब आते हैं, तो इन सब ज़िले के लोग अपने आप को पूर्णिया मानेंगे। पूर्णिया में सात सौ इक्यावन है। उसी हिसाब से जैसे आप कोसी के बात है तो कोसी में मधेपुरा, सुपौल, सहरसा वगैरह आते हैं, तो उन सब ज़िले के लोग के लिए तीन सौ चौरानवे हो जाएगा। तो इसी हिसाब से आप जिस भी ज़िले के लोग हैं, आपका जो कमिश्नरी है, जो प्रमंडल है, उसी हिसाब से आपका इसमें सीट दिया गया है। अपने सीट के हिसाब से आप इसके फॉर्म को आप अप्लाई करेंगे, उस जगहों पे आप अप्लाई करेंगे। यदि आप दिव्यांग हैं तो आपका अलग से सीट बनाया गया है। देखिए ये जो ऊपर वाला सीट है ये तो स्पेशली जो फ्रेशर्स है उसको दिव्यांग का उसमें सीट मेंशन नहीं है। यदि आप दिव्यांग हैं तो दिव्यांग के लिए ये वाला सीट है। आप इन जो सीटें हैं यहाँ पर बीच वाला जो रोस्टर है उस पर आप ध्यान देंगे, वहाँ पर आपको सीट है। और यदि आप फ्रीडम फाइटर के यदि आप परिवार के लोग हैं तो आप सबसे नीचे वाले में आप जाएंगे। तो ये चीज़ कंप्लीट आपको नॉलेज मिला है कि कहाँ पे कितना सीट है। हालांकि एक बार फिर से आपको बता दें, यदि आप हमारा पिछला वीडियो नहीं देखे जिसमें कि आपको कंप्लीट जो एलिजिबिलिटी है, जो भी अर्हताएं होनी चाहिए, एसेंशियल क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए, उसमें क्या होनी चाहिए, इसके बारे में फिर से आपको बता दें कि इस फॉर्म को भरने के लिए, इसके अप्लाई करने के लिए आपको कम से कम आपके पास पीजी डिग्री होनी चाहिए। साथ में आप 2012 के बाद टीईटी पास किए हैं तो आप कर सकते हैं। और साथ ही में आपको जो है बिहार के निवासी होने चाहिए और आप 10 साल, 8 साल या फिर 12 साल अलग अलग टर्म कंडीशंस के लिए है कि आप यदि उतना साल का एक्सपीरियंस है आपके पास पढ़ाए हैं तो आप इसके फॉर्म को भर सकते हैं। साथ में बीएड या बीए एड या फिर बीएससी एड भी आप किए हो तब इसके फॉर्म को अप्लाई आप कर सकते हैं। हालांकि फ्रेशर्स के लिए ये नहीं है। कहने का मतलब यदि आप सिंपली पीजी कर लिए हैं, बीएड कर लिए हैं तो इसके फॉर्म को आप भर पाएंगे नहीं, ऐसा नहीं है। आपके लिए टीईटी पास होना भी ज़रूरी है, सारे पेपर आपके पास उपलब्ध हो। जब भी डेट आपका लास्ट है उस डेट से पहले आपके पास सभी पेपर उपलब्ध होंगे तभी इसके फॉर्म को आपको भरना, क्योंकि बोर्ड डिमांड करेगी आपके पास सभी पेपर उपलब्ध होने चाहिए। यदि आपके पास नहीं मिलती है तो फिर समस्या हो जाएगी। हालांकि इसमें इंटरव्यू नहीं है, इसमें सीधी आपका जो एग्जामिनेशन है वो आपको एमसीक्यूज क्वेश्चन उसमें आएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे, उसका आप आंसर दे करके उसी के बेसिस पे आपका जो है मेधा सूची तैयार होगा और उसमें आपका ज्वाइनिंग होगा सीधे, क्योंकि इसमें इंटरव्यू की व्यवस्था नहीं है। आपको दिक्कतें नहीं होगी, सिंपल सा है। यदि आप इसके लिए एलिजिबल है तो आपके लिए बिल्कुल आसान है, जो एलिजिबल नहीं है तो वो इस फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे। धन्यवाद दोस्तों। यदि आपको सिलेबस देखना है हमारा कि किस सब्जेक्ट से कितना क्वेश्चंस आएंगे, कौन कौन टॉपिक से क्वेश्चन आएंगे, तो आप हमारा अगला वीडियो ज़रूर देखें। इसी लिस्ट में आपको मिल जाएगा कि कितना किसमें कौन सा सिलेबस, कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आएंगे, कौन कौन से टॉपिक से आएंगे, कौन कौन से सब्जेक्ट से आएंगे, तो वहाँ पे आप जाकर के आपको बहुत सारा मदद मिल सकता है ताकि आप एग्जामिनेशन में ईजिली उस चीज़ों को आप क्रैक कर पाएंगे। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।